नमस्कार दोस्तों, Car Music Hub में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रीत दुबे आज का वीडियो शूट करने वाला हूं Steering Button Matching Issue पे। गाइज ये वीडियो ऐड करूंगा मैं Smart Knowledge वाली प्लेलिस्ट में, क्योंकि मेरा जो चैनल है वो प्लेलिस्ट बेस्ड है। तो आप अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारी प्लेलिस्ट चेकआउट ज़रूर करें। सारी प्लेलिस्ट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, और अगर आप YouTube पे विजिट करते हैं तो आपको प्लेलिस्ट का जो ऑप्शन है वहाँ पे बहुत सारे कॉन्टेंट पे वीडियो मिल जाएंगे। तो गाइज आज का जो वीडियो है उसमें हम रिसॉल्व करने वाले हैं एक इशू। जब हम स्टीयरिंग बटन मैच करते हैं कार के आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो के साथ, तो कभी-कभी वो बहुत स्लो वर्क करते हैं। तो क्या प्रॉब्लम होगी इसमें, हमने एक टेक्नीशियन की हेल्प से ये वीडियो रिकॉर्ड किया है और इस वीडियो से आपको पता चल जाएगा कि कैसे आप स्टीयरिंग बटन मैच कर सकते हैं। तो गाइज आज का जो वीडियो है पूरा आपको देखना चाहिए, क्योंकि अगर आप आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो लगा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। कुछ गाड़ियां हैं टॉप मॉडल जिनमें स्टीयरिंग बटन कंपनी से लग के आते हैं। अब हम अगर आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो लगाते हैं और उसमें वो प्रॉपर वर्क नहीं करते तो हमें गुस्सा भी आता है और हमें ऐसा लगता है कि हमने जो, अ, प्रोडक्ट लिया है वो बेस्ट है। तो गाइज अगर आपके पास है टॉप मॉडल कार और उसमें आप लगाना चाहते हैं आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना चाहिए, क्योंकि अगर आपने स्टीयरिंग बटन सही से मैच नहीं किए तो वो वर्क प्रॉपर नहीं करेंगे। आज के वीडियो में प्रॉपर स्टीयरिंग बटन मैच करके मैं दिखाऊंगा और ये प्रोसेस आप किसी भी कार में कर सकते हैं। हमारे पास है 2020 की स्विफ्ट डिजायर, लेकिन आप सेम प्रोसेस से किसी भी कार में स्टीयरिंग बटन मैच कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि स्टीयरिंग बटन मैच करने में आखिर क्या प्रॉब्लम आ रही है, उसके बाद कैसे इसको रिसॉल्व करें।
तो गाइज़ ये वीडियो मेरे पास आया है गोवा से, जिसमें कि एक सब्सक्राइबर ने बोला है कि आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो लगाने के बाद हमारे स्टीयरिंग बटन हैं वो काम नहीं कर रहे हैं, लॉन्ग प्रेस करने पर वो थोड़ा बहुत काम करते हैं। तो ये प्रॉब्लम है कि लॉन्ग प्रेस करने पे काम कर रहे हैं, बाकी अगर हम एक बार इनको प्रेस करते हैं तो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, बहुत ही परेशान हैं ये सब्सक्राइबर। तो सबसे पहले हमने ये स्टीरियो लिया और AC/DC converter के थ्रू इसको स्टार्ट किया और यहाँ पे आप देखेंगे enter S W C steering button information, इस पे क्लिक किया और यहाँ पे आपको एक चीज़ पढ़नी चाहिए, नोटिस में लिखा भी है each button has the function of long and short pressing. तो अगर आपने इसको लॉन्ग प्रेस करके सिलेक्ट किया तो आपके स्टीयरिंग बटन भी लॉन्ग प्रेस पे काम करेंगे। एग्जाम्पल के लिए हम इसको एक यूनिवर्सल स्टीयरिंग बटन के थ्रू अटैच करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से ये प्रॉब्लम आपके स्टीरियो में आ जाती है। तो हमने यहाँ पे प्लस का एक बटन प्रेस किया, उसके बाद हमने स्टीयरिंग बटन जो हमने लगा रखे हैं यूनिवर्सल उनको प्रेस किया और ये आपके मैच हो गए। और ये हमने लॉन्ग प्रेस में किया है, लाइक हमने उसको दबा के रखा है, देन हमने स्टीयरिंग बटन जो थे उनको भी दबा के मैच किया है। लॉन्ग प्रेसिंग के बाद ये आपका जो वर्क करेगा वो सिंगल क्लिक पे नहीं करेगा। जी हाँ, अगर आप लगा रहे हैं स्टीयरिंग बटन तो आप ये वीडियो देखें और इसी तरीके से आप प्रेस करें स्टीयरिंग बटन को अपने स्टीरियो के फंक्शन से। तो अभी आप देख सकते हैं प्रॉपर जब हमने शॉर्ट प्रेस किया तो हमारा जो स्टीरियो है वो वर्क करने लगा।
आई होप गाइस कि ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। अगर आपने पूरा देखा होगा, स्किप नहीं किया होगा, तो आप किसी भी कार में स्टीयरिंग बटन मैच कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं अपनी प्लेलिस्ट की। तो Smart Knowledge वाली प्लेलिस्ट में मैंने बहुत सारे ऐसे वीडियो ऐड किए हैं जिसमें आप कार इंटरटेनमेंट सिस्टम को घर पर ही सही कर सकते हैं। तो अगर आपके पास है कोई भी आफ्टर मार्केट एंड्रॉयड स्टीरियो आपकी किसी भी कार में, तो आप हमारी Smart Knowledge वाली प्लेलिस्ट ज़रूर देखें, जिससे कि आपको बहुत सारी नॉलेज मिल जाएगी, like latest Android version and how to connect stereo at home, how to connect steering button, बहुत सारे वीडियो मैंने ऐड किए हैं, तो प्लीज़ आप हमारी प्लेलिस्ट ज़रूर देखें। साथ ही साथ अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं अपने स्टीरियो को तो Unboxing Product प्लेलिस्ट ज़रूर देखें, क्योंकि वहाँ पे लगभग 500 वीडियोस हमने ऐड किए हैं जिसमें अनबॉक्सिंग, टेस्टिंग, रिव्यू मैं करता रहता हूं। क्योंकि ये प्लेलिस्ट बेस्ड चैनल है तो यहाँ पे आपको बहुत सारी कैटेगरी में वीडियोस मिलेंगे और पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में ऐड भी किए हैं, जिससे कि आप प्रॉपर एक कंटेंट पे बहुत सारे वीडियोस देख पाएं। गाइस अगर आपको चाहिए कोई भी हेल्प तो आप Car Music Hub के Facebook Page से मुझे कॉल भी कर सकते हैं। Instagram पे भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। Instagram आईडी है CARMUSICHUB93, तो वहां से आप मैसेज पे मुझसे बात कर सकते हैं। Thank you very much for watching my video. मिलते हैं अगले वीडियो में।